वेदः स्मृति सदाचारः स्वस्य च प्रियमा प्रियमात्मनः। एतस् एतच्चतुर्विधं प्राहुः साक्षात धर्मस्य लक्षणम। नमस्कार आप सभी लोगों को। हम लोग रूपक अलंकार की चर्चा कर रहे हैं और माला रूपक, ठीक है, की चर्चा हम कल किए। तो माला रूपक में होता यह है कि उपमेय एक होता है और बहुत सारे उपमान होते हैं। वही कहें मालोपमायाम एकस्मिन बहवः आरोपिता, एक पर बहुत सारे आरोपित होते हैं, उसे हम माला रूपक कहते हैं। अब परंपरित रूपक का अगला उदाहरण है जो आज हम पढ़ेंगे। करें नियतारोपण नियतारोपणोपाय स्याद आरोपः परस्य यः तत्परंपरितं श्लिष्टे वाचके भेदभाजिवा। कह रहे हैं कि नियत आरोपणोपाय स्याद आरोपः, यानी जो नियत है, जिसको आपको कहना है, जिस पर आपको आरोपित करना है, उसके लिए आप जो है किसी अन्य का भी आरोप कर दें, ठीक है, तो वह परंपरित रूपक अलंकार होता है। और वह भी दो प्रकार का होता है, श्लिष्ट यानी श्लेष होने पर और बिना श्लेष, भेदभाजी यानी बिना श्लेष के, अश्लिष्ट, ठीक है। श्लिष्टे वाचक यानी वाचक के श्लिष्ट होने पर भी और अश्लिष्ट भेदभाजी यानी अलग अलग होने पर भी। तो इस तरह से परंपरित होता है। जैसे मान लीजिए कि राजा को हंस कहना है, ठीक है, तो मान सरोवर भी ले आना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से अब ये अगले उदाहरण में वही बात कहने जा रहे हैं, ठीक है। कह रहे हैं यथा, पहले तो वो समझ गए ना कि जैसे जो प्रकृत है, जो जिस जो वास्तव में जिसका वर्णन करना है, उसका वर्णन करने के लिए यानी उस पर आरोपण करने के लिए अन्य पर आरोपण कर दिया और वह जो है मुख्य आरोप का हेतु बन गया या आवश्यक हो गया, तो उसको जो है परंपरित श्लेष, परंपरित रूपक अलंकार कहते हैं। और वह भी दो प्रकार का होता है, श्लिष्ट परंपरित और अश्लिष्ट परंपरित, ठीक है। तो ये यह दो भेद होते हैं रूप, ये परंपरित रूपक अलंकार के। अब इसमें श्लिष्ट परंपरित रूपक अलंकार का उदाहरण देखते हैं। विद्वन मानस हंस, वैरी कमला संकोच दीप्त द्युते, दुर्गा मार्गण नील लोहित, समित स्वीकार वैश्वानर, सत्य प्रीति विधान दक्ष, विजय प्रागभाव भीम प्रभो, साम्राज्यम वर वीर वर वत्सर शतम वैरिंचम उच्चैः क्रिया। ठीक है? अब देखिए, यहाँ पर श्लिष्ट परंपरित रूपक अलंकार है तो किस तरह से? ये सारे शब्द संबोधन में हैं। ठीक है, सारे शब्द संबोधन में हैं। वाक्य बनता है चौथे पाद में। साम्राज्य वर वीर यानी हे श्रेष्ठ वीर, वैरिंचम वत्सर शतम, यानी ब्रह्मा के सौ वर्ष तक आप साम्राज्य करें। वरवीर क्रिया है ना, करो आज्ञार्थ। क्रियात क्रियाताम, क्रियात क्रियास्तम क्रियासु आशीर्वाद आशीर्लिंग है। क्रियात क्रियास्तम क्रियासु, क्रिया क्रियास्तम क्रियास्त, क्रियासम क्रियास्व क्रियास्म। तो क्रिया ये रूप है, यानी आशीर्वाद है कि तुम ब्रह्मा के सौ वर्षों तक साम्राज्य को करो। हे प्रभो, हे राजन, ठीक है, प्रभो यानी हे राजन। अब हे राजन के लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ छह संबोधनात्मक विशेषण, यानी प्रभु का विशेषण ये छह बनाए गए हैं। अब आप देखें कैसे, तो कह रहे हैं विद्वान मानस हंस, विद्वानों के मानस रूपी हंस। अब ये बात तो नहीं बनी, ठीक है। तो विद्वानों के मन रूपी मान सरोवर के हंस, ये अर्थ करना है। तो विद्वान तो ठीक है, लेकिन जो मानस शब्द है वो श्लिष्ट हो गया। एक तो विद्वान के साथ जोड़ेंगे तो मन होगा, मानस होगा, और हंस के साथ जोड़ेंगे तो मानसरोवर होगा, ठीक है। तो विद्वान, विद्वानों के मन रूपी मान सरोवर के हंस, ठीक है। अब यानी मानस पर, मन पर मानस का आरोप हो गया, हो गया। अब ये आरोप इसलिए हुआ क्योंकि राजा को हंस कहना था, यही परंपरित यहाँ पर बन रहा है, देख लीजिए आप। यानी मानस शब्द को श्लिष्ट करके उन्होंने मान सरोवर का आरोप लगा दिया मन पर, इसलिए कि प्रभु पर हंस का आरोप करना था। तो वास्तविकता तो ये थी, सच्चाई ये थी कि कवि जो है प्रभु पर हंस का आरोप करना चाहता था, लेकिन वो करने के लिए उसने मानस का भी सहारा ले लिया।
ठीक है, और उस मानस पर मानसरोवर का आरोप कर दिया। तो विद्वानों के मन रूपी मानसरोवर के लिए हंस रूप, यहाँ रूपक अलंकार है इसलिए हंस हंस समान नहीं कहेंगे, हंस के समान नहीं, ऐसा शब्द का प्रयोग नहीं करेंगे, हंस रूप। ठीक है, यानी विद्वानों के मन रूपी मानसरोवर के लिए हंस रूप, हे प्रभु आप ब्रह्मा के सौ वर्षों तक साम्राज्य करें, ये अर्थ हुआ। अब ये दूसरा संबोधन भी चलेंगे, ये तो, ये तो एक, एक संबोधन हुआ। दूसरा, वैरी कमला संकोच दीप्त द्युते, यानी शत्रुओं की कमला यानी लक्ष्मी रूपी कमलों के असंकोच यानी कमलों के विकास रूप दीप्त द्युते यानी सूर्य रूप, यानी शत्रुओं की लक्ष्मी के असंकोच रूप, ठीक है, कमलों के, कमला यानी लक्ष्मी एक तरफ श्लिष्ट है ना, तो एक बार श्लिष्ट में कमला, वैरियों के लिए कमला यानी लक्ष्मी, और सूर्य के साथ जोड़ेंगे तो कमल, तो वैरी के साथ जोड़ेंगे तो कमला हो जाएगा, और दीप्त द्युति के साथ जोड़ेंगे तो कमल असंकोच हो जाएगा। तो वैरी के साथ कमला संकोच यानी लक्ष्मी का संकोच यानी सिकुड़ना यानी कम होना या नाश होना, और दीप्त द्युति यानी सूर्य के साथ कमलों का असंकोच यानी विकास, रूपक अलंकार इसमें भी है। तो देख लीजिए, शत्रुओं के, शत्रुओं की लक्ष्मी के असंकोच रूप, कमलों के को के विकास रूप, कमलों के विकास, कमलों को विकसित करने वाले सूर्य रूप, हे राजन आप ब्रह्मा के सौ वर्षों तक साम्राज्य करें। यह है। अब दूसरा, तीसरा देखिए, दुर्गा मार्गण नील लोहित। अब दुर्ग अमार्गण, ठीक है, यानी दुर्ग को, जो किले वगैरह होते हैं तो उस दुर्ग को न ढूंढने रूप, अमार्गण, मार्गण यानी ढूंढना, तो दुर्ग को न ढूंढने रूप दुर्गा मार्गण, पार्वती को ढूंढने वाले नील लोहित यानी शिव रूप, यानी दुर्ग को न ढूंढने रूप पार्वती को, दुर्गा को ढूंढने रूप शिव रूप, ढूंढने वाले शिव रूप, हे प्रभु आप ब्रह्मा के सौ वर्षों तक साम्राज्य करें। ठीक है, तो ये तीसरा वाक्य हो गया। है तो वाक्य एक ही, लेकिन संबोधन के साथ सबको जोड़ना पड़ेगा। अब आगे चलें, समित स्वीकार वैश्वानर। समित के दो अर्थ होते हैं। समित का मतलब होता है युद्ध और समित का अर्थ होता है समिधा, ईंधन, लकड़ी। तो युद्ध को स्वीकार करने रूप, ईंधन को स्वीकार करने वाले अग्नि रूप, हे राजन, आप ब्रह्मा के सौ वर्षों तक साम्राज्य करें। फिर से, समित यानी युद्ध को स्वीकार करने रूप, समिधा को यानी ईंधन को, लकड़ी को स्वीकार करने वाले वैश्वानर यानी अग्नि रूप, हे राजन, आप ब्रह्मा के सौ वर्षों तक राज्य करें, स्वीकार, साम्राज्य करें। तो चार हो गया। अब पांचवा देखिए, सत्य प्रीति विधान दक्ष। सत्य की प्रीति, सत्य के साथ रहिए, सत्य के साथ आपका प्रेम हो, ऐसे यानी सत्य की प्रीति रूप सती की अप्रीति को कहने वाले या करने वाले दक्ष प्रजापति रूप। देखिए, सत्य की प्रीति रूप सती जो शिव की पत्नी थी, जिस पर दक्ष प्रजापति ना उनकी बेटी थी, इसलिए दक्ष प्रजापति नाराज हो गए थे। तो सती के प्रति अप्रीति रखने वाले, अप्रीति का कार्य कर, अप्रीति नाराज होने वाले, क्रोध करने वाले दक्ष प्रजापति रूप हे राजन, आप ब्रह्मा के सौ वर्षों तक साम्राज्य करें। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर भी सत्य प्रीति और सती अप्रीति हो गया, तो श्लेष होने के कारण। ठीक है, अब उसी तरह से आगे विजय प्रागभाव भीम, विजय रूपी, ठीक है, विजय रूपी, विजय रूपी विजय के प्राग भाव, यानी विजय का दूसरा अर्थ होता है, एक तो विजय, युद्ध करेंगे तो विजय पाए आप, और दूसरा विजय का अर्थ होता है अर्जुन। तो अर्जुन विजय रूपी अर्जुन के बड़े भाई प्राग भाव यानी पहले जन्मे, पहले जन्मे हुए भीम रूप। फिर से देखिए विजय को दो बार बोलना पड़ेगा। विजय रूपी विजय यानी अर्जुन के बड़े भाई भीम रूप, हे राजन, आप ब्रह्मा के सौ वर्षों तक साम्राज्य करें। इस तरह से। तो अब आप देखेंगे कि इसमें जो है श्लेष अलंकार है, पर यहाँ एक और चर्चा छिड़ जाती है।
ठीक है, बात यहीं खत्म ये नहीं होती है। इसमें आप देख लीजिए कि आप जानते हैं ना कि जो श्लेष होता है वह तो अर्थालंकार भी होता है और अर्थालंकार भी होता है और शब्दालंकार भी होता है। तो शब्दालंकार और अर्थालंकार का भेदक तत्व भी आप जान गए हैं कि अगर शब्द की परिवृत्ति को सहन कर ले तो अर्थालंकार, और शब्द की परिवृत्ति को यानी शब्द के परिवर्तन को सहन न कर सके तब शब्दालंकार होगा। ठीक है, अब ये तो, ये हम इसकी चर्चा कर चुके हैं। ध्यान रखिए, शब्द काव्य में प्रयुक्त जो शब्द होगा उस शब्द को बदल देने पर अगर अर्थ बदल जाता है तब वो उसको शब्दालंकार माना जाएगा, यानी श्लेषत्व चला जाता है तब शब्दालंकार होगा। यानी इसका मतलब ये हुआ कि वह शब्द के परिवर्तन को वह काव्य सहन नहीं कर सकता है। जिस शब्द का प्रयोग किया गया है उसी शब्द से वह अर्थ लिया जा सकता है, उसके पर्यायवाची शब्द से अर्थ नहीं लिया जा सकता है, इसीलिए वह शब्दालंकार होता है। और जब शब्द का परिवर्तन भी कर दिया जाए फिर भी अर्थ का श्लिष्ट अर्थ का ज्ञान हो हो जाए या श्लिष्ट श्लिष्ट अर्थ की प्रतीति हो तो उसको जो है अर्थालंकार कहते हैं। ठीक है, तो अब आप इसमें देखिए, विद्वन मानस हंस जो कहा तो इसमें तो शब्दालंकार ही हुआ, इसलिए कि मान सरोवर के लिए मानस शब्द का प्रयोग कर सकते हैं आ, आ, और मानस मन के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन मन के लिए अगर चित्त शब्द का प्रयोग करें या किसी और शब्द का प्रयोग करें, मन शब्द का प्रयोग करें, तो फिर बात बिगड़ जाएगी, तब वहाँ श्लेष नहीं हो पाएगा। ऐसी स्थिति में वह जो श्लेष है वह शब्दालंकार है, शब्दालंकार से आया हुआ है। और इसी तरह से कमला और कमल, यहाँ पर भी शब्द बदल देने से बात बिगड़ जाएगी। ठीक है, तो दुर्गा मार्गण ये है, तो इसी पर एक ये चर्चा छेड़ी गई है। ठीक है, चर्चा छेड़ी गई है, तो वही अब आगे हम ये मूल टेक्स्ट पढ़ेंगे तो हमको पता चल जाएगा। देखिए, अत्र मानसम एवं मानसम, यहाँ मन ही मन है, यानी मानसरोवर ही मन है। ठीक है, कमलाया संकोच एवं कमला नाम असंकोच, यानी लक्ष्मी का संकोच ही कमलों का विकास है, असंकोच है। दुर्गाणाम अमार्गणम एव, यानी दुर्गों का, किलों का अमार्गण यानी नहीं ढूंढना ही पार्वती का ढूंढना है, पार्वती को ढूंढना है। समिताम स्वीकार एव, यानी युद्ध का स्वीकार ही समिधाम स्वीकार, ईंधन का स्वीकार है। सत्य प्रीति ही एव, सत्य में प्रीति, सत्य के प्रति प्रेम ही सती के प्रति अप्रीति है। विजय एव पराभव, ठीक है, विजय यानी पराभव, विजय यानी पराभव, जीत। ही विजय विजय है यानी अर्जुन है। एवं आरोपण निमित्तो हंसादेह आरोप। इस प्रकार आरोपण के के लिए, आरोपण के निमित्त हंस आदि का आरोप किया गया है। ठीक है तो इसलिए यह जो है परंपरित, कहा ना कि हंसादेह आरोप, एवं आरोपण निमित्त हंसादेह आरोप, आरोपण के लिए यह हंस आदि का आरोप किया गया है। तो यह जो है परंपरित श्लिष्ट रूपक का अलंकार बनता है। ठीक है, अब आगे एक टिप्पणी कर रहे हैं, वह टिप्पणी जानने लायक है। यद्यपि शब्दालंकारो अयम इति उक्तम वक्ष्यते च। अब यहाँ पर तो बताया ना मैंने आपको कि मानसम का पर्यायवाची शब्द यहाँ रख दीजिए मानसम के लिए के स्थान पर, तो श्लेषता चली जाएगी उसकी, उसका श्लेषत्व चला जाएगा। तो तो फिर ये शब्दालंकार हुआ। तो कह रहे यद्यपि शब्दार्थालंकार, या, या अच्छा ये अर्थालंकार तो है ही जो आगे कहा जाएगा, लेकिन शब्दालंकार भी है। तो ये कह, कह दिया गया है ऐसी स्थिति में तथापि प्रसिद्धि अनुरोधाद अत्र उक्तः, फिर भी प्रसिद्धि के यानी भामह आदि आचार्यों ने इसको इस जगह पर कहने के लिए, मतलब वो लोगों ने कहा है तो हम भी यहाँ कह रहे हैं। ठीक है, तो ये इसलिए अब यह इस पर थोड़ी बात और कर दें। इसमें जो लिख रहे हैं, कह रहे हैं कि यद्यपि 423 में गुण दोष और अलंकार आदि के शब्दगत और अर्थगत होने के विषय में अन्वय व्यतिरेक को निर्णायक हेतु बतला बतला बतलाया गया है। बताया अन्वय हेतु यानी शब्द की प्रवृत्ति को सहन कर ले, शब्द के परिवर्तन को सहन कर ले तब तो अर्थालंकार होगा, और शब्द के परिवर्तन को सहन न कर सके वह शब्दालंकार होगा। यही अन्वय व्यतिरेक है और यही निर्णय करता है कि कोई अलंकार शब्दालंकार है या कोई अलंकार अर्थालंकार है। ठीक है, ये बात उस समय हमने चर्चा में ले लिया है। ठीक है, तो कह रहे हैं कि शब्दगत या अर्थगत होने के विषय में अन्वय व्यतिरेक निर्णायक हेतु होता है। ठीक है, तो इस शब्द में मानस आदि पदों के प्रवृत्ति असह्य होने से, ठीक है, यानी यह परिवर्तन को सहन नहीं कर सकता है। मानस शब्द को बदल दीजिए, दूसरा शब्द ले दीजिए इसका पर्यायवाची शब्द, तो यहाँ पर श्लेषत्व चला जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि यह परिवर्तन को सहन नहीं कर सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ शब्दालंकार है, अर्थालंकार नहीं है। अर्थालंकार में तो शब्द के पर्यायवाची शब्द को रखने पर भी श्लेषत्व बना रहता है, ठीक है। तो प्रवृत्ति असह होने के कारण शब्दालंकार है और हंस आदि पदों की प्रवृत्ति सह। अच्छा, हंस की जगह पे आप कुछ अभी रख दीजिए तो भी हंस तो हंस ही रहेगा, वहाँ कोई भी दिक्कत नहीं है, तो वहाँ अर्थालंकार हो गया, ठीक है। तो वहाँ अर्थालंकार है। ऐसा करने पर वह यह परंपरित रूपक पुनरुक्तवत आभास, अभी एक शब्दालंकार में आ गया है जो अंतिम था, छठा अलंकार था, वो अंतिम अलंकार था। तो यह अलंकार के समान शब्दार्थालंकार होता है और उभयालंकार भी हो गया, शब्द शब्दालंकार भी हो गया, उभयालंकार भी हो गया, अर्थालंकार भी हो गया, तो यह उभयालंकार भी है। यह बात 423 पीस पर हम कह दिए हैं आगे, वो किताब है आचार्य विश्वेश्वर की, उसमें आगे इस पर इस पर पुनरुक्तवत आभास परंपरित रूपक के लिए कहेंगे, कहा जाएगा आगे। अभी मान लीजिए थोड़े कुछ चर्चा करने के बाद आएगा वो। इसलिए यहाँ पर श्लिष्ट परंपरित रूपक का निरूपण पुनरुक्तवत आभास के साथ उभयालंकार के प्रकरण में ही करना उचित था। उभयालंकार में इसका प्रयोग करना चाहिए था, अभी यह असमय में किया गया है। लेकिन भामह आदि आचार्यों ने इसका प्रयोग ऐसे में यानी रूपक के प्रकरण में किया है, इसलिए हमने भी यहाँ इसका प्रयोग, प्रयोग किया है परंपरा का ध्यान में, परंपरा का ध्यान रख, रखते हुए। इसलिए इसको यह जो है प्रसिद्धि के कारण हम हम जो है एक देश विवर्ती इदम अन्य ही अभिधीयते तथा भी प्रसिद्धि अनुरोधात अत्र उक्तः। प्रसिद्धि यानी भामह आदि आचार्यों ने यहाँ श्लिष्ट परंपरित परंपरित श्लिष्ट रूपक के रूप में यहाँ लिया है, तो हमने भी ले लिया है। तो एक देश विवर्त ही इदम अन्य ही अभिधीयते, दूसरे आचार्य इसको एक देश विवर्ती यानी एक देश में रहने वाले, क्योंकि पूरे के पूरे में रूपक अलंकार नहीं है, एक को एक एक भाग में है, एक खंड में है रूपकत्व है, इसलिए यह एक देश विवर्ती है, ऐसा आचार्यों ने माना है, तो हम भी इसको मान रहे हैं। यह है। अब ये तो उन्होंने कह दिया श्लिष्ट परंपरित श्लिष्ट रूपक का उदाहरण के रूप में यहाँ बताया उन्होंने। अब ये बताया तो आप हो गया। दूसरा उन्होंने कहा था भेदभाजी। भेदभाजी का मतलब होता है अश्लिष्ट, अलग अलग करें, सबका श्लिष्ट न करके सबका उल्लेख ही अलग अलग करें आप। तो अब उसका उदाहरण दे रहे हैं, देखिए। भेदभाजी यथा आलानम जय कुंजरस्य दृशदाम सेतुर विपद वारिधेः पूर्वार्द्रिः करवाल चंड महसो लीलोपधानम श्रियः संग्राम अमृत सागर प्रमथन क्रीड़ा विधौ मंदरो राजन राजति वीर वैरि वनिता वैधव्य दह ते भुज। हे राजन, वीर शत्रुओं के, वीर शत्रुओं की पत्नियों को वैधव्य देने वाले, वैधव्यदा यानी विधवापन देने वाले आपकी यह भुजाएँ, आपकी यह भुजा, ते भुजा यानी विधवापन देने वाला आपकी आपका यह हाथ, आपका यह बाहु, भुजा जो है है क्या? तो कह रहे हैं कि जय कुंजरस्य आलानम, विजय रूपी हाथी के लिए हाथी को <clears throat> बांधने का खंभा है। आलान यानी हाथी को बांधने का खंभा आलान कहते हैं, ठीक है। तो कह रहे हैं कि आपकी यह जो भुजा है, ते भुजा, जो कि वीर सैन्य, वीर वैरी शत्रुओं की पत्नियों को वैधव्य देने वाला है, यह आपकी आपकी भुजा जो है विजय रूपी हाथियों को बांधने का खंभा है, आलान है। एक। फिर दूसरा, दृशदाम सेतु विपद बारिधे है, विपत्ति रूपी समुद्र के लिए पत्थरों का पुल है। दृशदाम सेतु, आपकी यह भुजा जो है विपत विपत्ति रूपी समुद्र को पार करने के लिए पत्थरों से बनाया गया पुल है। दो हो गया। तीसरा देखिए, पूर्वार्द्रि करवाल चंड महसो, यानी तलवार रूपी भयंकर तेज वाले, यानी भयंकर सूर्य के लिए पूर्वार्द्रि यानी उदयाचल है। पूर्व दिशा का अर्द्रि यानी पर्वत, उदयाचल, ठीक है, यानी तलवार रूपी सूर्य के लिए आपकी यह भुजा जो है उदयाचल है। तीन हो गया। और लीलोपधानम श्रिय, लक्ष्मी के लिए यह आराम से सोने के लिए तकिया है। शिरो है ना, उपधान यानी शिरोधान, जहां तकिया सिर पर लगाते हैं वह तकिया है। लक्ष्मी के लिए आराम से सोने लायक तकिया है आपकी ये भुजा। फिर आगे, संग्राम अमृत सागर प्रमथन क्रीड़ा विधौ मंदरो, यानी संग्राम रूपी अमृत के लिए, हाँ, संग्राम रूपी अमृत सागर को, यानी जिसमें अमृत है उस सागर को मथने की, मथने के कार्य में, क्रीड़ा विधि का मतलब कार्य, वो भी खेल खेल वाला कार्य, तो उस क्रीड़ा विधि में मंदर मंदर पर्वत के, के, के रूप में है, मंदर पर्वत रूप है आपकी ये भुजा। इस प्रकार हे राजन, आपकी यह भुजा जो है सुशोभित हो रही है राजती, ठीक है।
वीर वैरी यानी शत्रुओं वीर शत्रुओं की पत्नियों को वैधव्य देने वाली यह आपकी भुजा सुशोभित हो रही है। कितनी कितनी चीजें बता दिया। अब आप इसमें देखिए, भुजा पर आलान का आरोप किया एक, ठीक है, सेतु का आरोप किया दो, पूर्वार्द्री का आरोप किया तीन, और लीलोपधानम का आरोप किया चार, और मंदिर का आरोप किया पांच, ठीक है ना। तो इस तरह से इतने सारे आरोप कर दिए और सब अलग अलग हैं, श्लेष कहीं पर भी। वहां पर तो क्या है, मानस को श्लेष कर दिया, यानी मानस से दो अर्थ लिया गया, मानसरोवर और मन। यहाँ पर तो जितना अर्थ उतने शब्द, ठीक है, इसलिए यहाँ भेदभाजी है, अलग अलग है, ठीक है ना। तो अब हम चलें आगे, मुझे लगता है कि स्पष्ट हो गया होगा आप लोगों को भी। अत्र जयादेह भिन्न शब्दवाच्यस्य, कह रहा कि यहाँ पर जय आदि भिन्न शब्दों के द्वारा वाच्य, ठीक है, शब्दों का कुंजरत्वादि आरोपो, कुंजर के रूप में, कुंजर का आरोप जो है योग्य है, युज्यते, यानी इस तरह से उसको जोड़ा गया योग्य रूप से। तो अब अब जय है तो उसके कुंजर है तो कुंजर के लिए आलान हो गया, ठीक है ना। तो इस तरह से वो युज्यते यानी ये सही प्रयोग किया गया है, ठीक है। आगे चलें, यहाँ अलग अलग शब्दों से वाच्य जयादि पर कुंजरत्व आदि का आरोप होने पर भुजा पर आलान आदि का आरोप बनता है, ठीक है। अब जय पर कुंजर का आरोप किया, इसीलिए भुजा पर आलान का आरोप सिद्ध हो जाता है, ठीक है, परंपरित है ना, इसलिए ध्यान रखिए। और फिर आगे की बातें सब चलती हैं, तो अलग अलग होने के नाते अब अब देखिए, अब करवाल चंड महसा है, ठीक है, तो करवाल पर चंड महसा का आरोप किया तभी जाकर के भुजा पर पूर्वार्धि का आप आरोप कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। परंपरित इसको कहते हैं, यानी एक की सिद्धि के लिए दूसरे को आप समावेश कर लेते हैं, तो ये इसमें ये होता है। अब वारिधि आपने विपद वारिधि कहा, यानी विपत्ति पर वारिधि का आरोप जब किया आपने, तभी जाकर के दृश्यदाम सेतु का आरोप भुजा पर आपने कर दिया, तभी वो सिद्ध होता है। तो ये इसी को हम परंपरित कहते हैं। तो अश्लिष्ट, परंपरित अश्लिष्ट रूपक का यह उदाहरण है, ठीक है। भेदभाजी का मतलब अश्लिष्ट यानी अलग अलग हो। <clears throat> अब चलें आगे।
अलौकिक महालोक प्रकाशित जगत्त्रय। अब ये परंपरित का ही आगे चला रहे हैं, जो माला रूप न हो वो। तो कह रहे हैं अलौकिक महालोक प्रकाशित जगत्त्रय स्तूयते देव सद्वंश मुक्ता रत्नम न कैर्भवान। ठीक है। निरवधि च निराश्रयं च यस्य स्थितं निर्वर्तित कौतुक प्रपंचम प्रथम इह भवान सकूर्म मूर्तिर्जयति चतुर्दश लोकवल्लिकंदः। ये दूसरा, बाद में इसको देखेंगे, पहले उसको देखिए। अलौकिक महालोक प्रकाशित जगत्त्रय, यानी अलौकिक यानी लोक से उत्तम हो, यानी लोकोत्तर हो, ऐसे महाप्रकाश, महालोक है ना, महाआलोक यानी महादीप्त, ऐसे महाप्रकाश से जिसने तीनों जगत को प्रकाशित कर दिया है, ऐसा हे राजन आप सदवंश मुक्ता रत्नम और अच्छे वंश में जन्मे हुए आप, ठीक है। अब इसमें यहां पर श्लेष आ जाएगा, सदवंश यानी अच्छे बांस और अच्छा उच्च कुल, यानी कुल के अर्थ में वंश लीजिए और बांस के अर्थ में भी वंश लीजिए। तो अच्छे वंश रूपी मुक्ता रत्न रूप आप किसके द्वारा स्तुतित नहीं होते हैं, यानी किसके द्वारा आपकी स्तुति नहीं की जाती है, अर्थात सबके द्वारा स्तुति आपकी की जाती है। ठीक है। कह रहे कि उत्तम वंश और उत्तम बांस के मुक्ता रत्न रूप आपकी स्तुति कौन नहीं करता है, सभी करते हैं। ठीक है। तो अब आप इसमें देखिए सदवंश मुक्ता रत्न जो है अच्छे बांस में भी होता है और आप मुक्ता रत्न रूप हैं, तो अच्छे बांस में मुक्ता रत्न रूप आप अच्छे वंश में जन्मे हुए आप किसके द्वारा प्रशंसित या वंदित नहीं होते हैं, अर्थात सबके द्वारा वंदित होते हैं। ठीक है। तो यह जो है <clears throat> यहाँ पर अब देखिए सदवंश मुक्ता रत्न, ठीक है। तो यहाँ पर आरोप विषय जो है उत्तम कुल है और आरोप्यमाण क्या है, तो उत्तम बांस हो गया। देखिए आरोप्यमाण जब कहा जाए तो उसको उपमान समझिए और आरोप विषय जब कहा जाए तो उसको उपमेय समझिए। ठीक है, ध्यान रखिए। अब उपमेय किसको कहा जाता है ये मैं पहले कह चुका हूँ, दोहरा दूं एक बार और आपको जानकारी के लिए कि कवि के लिए जो वर्ण्य विषय होता है वह उपमेय होता है।
और उस वर्ण विषय की पुष्टि के लिए, उसका उत्कर्ष बताने के लिए, उसकी उच्चता या उत्कृष्टता बताने के लिए जिन जिन धर्मों का, जिन जिन पदार्थों का कवि ग्रहण करता है, उन सबको हम उपमान कहते हैं। इसीलिए रूपक के मामले में उसको आरोप्यमाण कहा जाता है। जो उपमान होता है उसको आरोप्यमाण कहेंगे, और जो <clears throat> जो ये है, जो वर्ण्य विषय है उसको उपमेय कहते हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर जो है आरोप जो है, हाँ, आरोप्यमाण जो है उत्तम बांस है, और आरोप विषय उपमेय क्या है? सदवंश, उच्च कुल। ठीक है, दोनों का वंश रूप एक ही श्लिष्ट पद से कहा गया है, सदवंश से ही कहा गया है, अच्छे वंश। तो अच्छे वंश का मतलब उच्च कुल, और अच्छे वंश का मतलब अच्छा बांस, उत्तम कोटि का बांस। ठीक है, उसके द्वारा वंश अर्थात कुल के ऊपर वंश अर्थात बांस का आरोप किया गया है। यह आरोप राजा के ऊपर मुक्ता रत्न के, हाँ, परंपरित है। तो यह ये अच्छे बांस पर, <clears throat> अच्छे कुल पर अच्छे बांस का आरोप इसलिए किया गया है ताकि राजा पर मुक्ता रत्न का आरोप किया जा सके। परंपरित यहाँ आता है। ठीक है, तो राजा पर मुक्ता रत्न का आरोप कर की सिद्धि करने के लिए, आरोप करने के लिए उच्च कुल पर अच्छे बांस का आरोप कर दिया गया। ठीक है, ये बात है। चलें आगे। हाँ, इसलिए यह अश्लिष्ट परंपरित रूपक का अलंकार है, रूपक का उदाहरण है। इसमें अनेक आरोप नहीं किए गए हैं, इसलिए यह अमाला रूप है। अनेक पहले वाले में तो क्या बहुत सारे किए गए थे। आप देखिए आलानम जय कुंजरस्य दृश्यदाम सेतु इत्यादि इत्यादि में, तो उसमें बहुत सारे आरोप किए गए हैं, यहाँ पर एक ही है। ठीक है, तो परंपरित रूप इसमें अनेक आरोप नहीं किए गए हैं, इसलिए यह अमाला रूपक केवल श्लिष्ट परंपरित रूपक का उदाहरण है। अब आगे चलते हैं। निरवधि निराश्रयम च यस्य स्थितम अनिर्वर्तित कौतुक प्रपंचम प्रथम यह भवान स कूर्म मूर्ति ही जयति चतुर्दश लोक वल्लिकंदः। आप जानते हैं ना, भावेकतः एक पाणिनि का सूत्र आता है, भावेकतः यानी कर्मणि भूत कृदंत का प्रयोग आप भाववाचक संज्ञा बनाने के लिए भी कर सकते हैं। यानी जिसमें कर्मणि भूत कृदंत का रूप कृदंत जो है, यानी कर्मणि भूत कृदंत का प्रत्यय जिस धातु में लगा है और वह क्रिया जो बनती है, जिसे मान लीजिए पठित है, गत है, या हसित है, या <clears throat> स्थित है, ये भी, ये सारे शब्द कर्मणि भूत कृदंत का रूप क्रिया के रूप में तो लगेंगे ही लगेंगे, भाववाचक संज्ञा के रूप में भी इनका प्रयोग किया जा सकता है। तो इसमें जो स्थितम लिखा है वह स्थितिम भी समझिए, भाववाचक संज्ञा। तो स्थितम यानी भाववाचक संज्ञा, स्थिति, अर्थ ये लेना है स्थिति। कह रहे हैं कि जिसकी स्थिति अनंत हो, निरवधि, निराश्रय हो, आश्रयहीन हो, आधारहीन हो, आधार रहित हो, और अनिर्वर्तित कौतुक प्रपंचम, कुतूहल को जिसने पूरा नहीं किया हो, समाप्त नहीं किया हो, ठीक है? असीम आश्चर्यमय, यानी आश्चर्य के आधिक्य को उसको जिसने समाप्त नहीं किया है। अनिर्वर्तित का मतलब होता है पूरा करना, अनिर्वर्तित यानी समाप्त नहीं करना। तो ऐसा ऐसा स्थितम, ठीक है, है। वह भवान सह कूर्म मूर्ति ही, यानी आप जानते हैं ना कुर्मावतार था भगवान विष्णु का। तो कूर्म मूर्ति में क्या हुआ कि उस पर पूरी पृथ्वी उनके ऊपर आ गई थी, अब उनके नीचे कोई आधार नहीं था, ठीक है, और वह अवधि रहित थे, देश काल आदि से परे थे, इसलिए निरवधि थे। कूर्म मूर्ति, ठीक है, उनकी स्थिति उनकी स्थिति निरवधि निरवधि थी, निराश्रय थी, और कुतूहल को जिस जिन्होंने पूरा नहीं किया था, समाप्त नहीं किया था, ऐस, ऐसी स्थिति वाले जो भगवान विष्णु हैं, वे वह कह रहे हैं कि यस्य यानी जिस भगवान विष्णु की स्थिति अवधि रहित, आश्रय रहित और बिना समाप्त किए हुए कुतूहल वाले वाली थी, ठीक है, कुतूहल प्रपंचक को जिसने समाप्त नहीं किया था, ऐसी स्थिति जिनकी थी, जिन भगवान विष्णु की थी, वो भगवान विष्णु रूप यानी कूर्म मूर्ति ही, वह भगवान विष्णु यानी कूर्म मूर्ति रूप भगवान विष्णु रूप आप राजा, आप जो है <clears throat> चतुर्दश लोक वल्ली कंद, चौदह लोक रूपी वल्ली यानी लता के कंद हैं, ठीक है, स भगवान कूर्म मूर्ति ही, कूर्म मूर्ति रूप माने विष्णु रूप चौदह लोक की रूपी लता के आप कंद हैं, कंद यानी जड़, जड़ रूप हैं आप, ठीक है। तो अब आप देख लीजिए, तो इसमें जो है, इसमें भी अमाला, ठीक है, यहाँ लोक पर वल्ली का आरोप, विष्णु पर कंदत्व का आरोप का कारण होता है, परंपरित आ गया ना, कारण होता है, इसलिए यह परंपरित रूपक होता है। लोक पर जो वल्ली का आरोप है उसमें दोनों को अलग अलग शब्दों से कहा गया है, इसलिए वह अश्लिष्ट है, ठीक है ना, तो अश्लिष्ट है और केवल एक ही आरोप किया गया है, इसलिए जो है अमाला रूप है। इस तरह से यह, इस प्रकार यह अश्लिष्ट अमाला रूप परंपरित परंपरित रूपक अलंकार है। ठीक है, मुझे लगता है कि स्पष्ट हुआ। ठीक है ना, इसमें एक ही है ना वल्लिकंदा, बहुत सारे इसमें नहीं है, ऊपर की तरह आलानम की तरह है, इसमें बहुत सारे आरोप नहीं है, बहुत सारे उपमान नहीं है, एक ही है। तो यहाँ जो है यह अमाला रूपक परंपरित है, इसलिए यह जो है इस तरह का परंपरित अमाला रूपक अलंकार है। चलें आगे, स्पष्ट हो गया होगा। किसलय करैर लतानाम कर कमलई कामिनाम मनोजयति नलिनीनाम कमल मुखैर मुखेंदु भिर योषिताम मदनः। देखिए अब ये रसना रूपक, अब रसना रूपक या माला रूपक ऐसा कोई अलंकार नहीं है। मम्मटाचार्य ने इसको उसी तरह से इनकार किया है जिस तरह से मालोपमा और रसनोपमा का इनकार किया है, निरस्त किया है। कह रहे हैं कि भाई उनकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप ये तो फिर तो उसकी कोई सीमा ही नहीं होगी। ये कहा है कि ये तब इतने सारे भेद बन जाएंगे कि इनकी कोई सीमा नहीं होगी, इसलिए उन सब चक्करों में नहीं जाना चाहिए। परिभाषा तो वही है जो दे दी गई है, ठीक है। तो शब्दों को बढ़ा करके इधर से उधर जोड़ तोड़ करने के बाद अनंत भेद बता बनाने का कोई मतलब नहीं है। एक बार आपने उसकी परिभाषा समझ ली, फिर रसना के रूप में आता है या माला के रूप में आता है, परिभाषा वही है, आपको समझने में कोई देर नहीं लगेगी। इसीलिए उसको अलग भेद मानने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी दिखा तो रहे हैं, देख लीजिए। कह रहे हैं कि लता नाम किसलय करई ही, ठीक है, यानी लताओं के किसलय रूपी हाथों से, ठीक है, लता नाम किसलय करई ही, यानी लताओं के किसलय कर, आप जानते हैं ना किसलय किसको कहते हैं, जो पंखुड़ियाँ होती है ना फूलों की, उसको किसलय कहा जाता है। तो लताओं के किसलय रूपी हाथों से, फिर आगे कामी नाम कर कमलई ही, कामियों के कर रूपी कमलों से मनोजयति, मन को जीत लेता है। कौन? अंतिम शब्द है मदनः, मदन जो है मन को जीत लेता है, ठीक है ना। अब देखिए आगे, नलिनी नाम कमल मुखई ही, ठीक है, कमलिनियों के, ठीक है ना, कमलिनियों के कमल रूप मुखों से, नलिनी नाम कमल मुखई यानी कमल रूप मुखों से, और युवतियों के मुख रूपी चंद्र से, ठीक है, मुख रूपी चंद्र से मदन जो है मन को जीत लेता है, ठीक है, मन को जीत लेता है। तो अब आप देखिए इसमें हुआ क्या है कि पहले उन्होंने उपमान पहले रखा, बाद में उपमेय रखा। मैं कहूँ किसलय रूपी कर, ठीक है, तो किसलय रूपी कर का मतलब क्या हुआ? कर उपमेय है और किसलय उपमान है, ध्यान रखिएगा। किसलय रूपी, रूपी शब्द जिस, जिसके साथ जोड़ेंगे समझिए वही उपमान होगा, ठीक है। रूपी शब्द यानी उसी का आरोप किया गया है, किसके ऊपर? कर के ऊपर, यानी कर जो है कर पर किसलय का आरोप किया गया है। तो किसलय कर जब कहा जाए तो समझिए कि किसलय उपमान है और कर जो है उपमेय है। तो एक बार शुरुआत करते समय पहले आपने उप, उप, प्रयोग किया उपमान का और उसके साथ जोड़ दिया, समास कर दिया कर का, यानी किसलय कर कहा, यानी पहले क्या किया उपमान, बाद में उपमेय। आगे चलकर अगले अगले वाक्य में आपने क्या किया, जो कर उपमेय के रूप में था अगले वाक्य में उस उपमेय को कर रूपी कर जो उपमेय है उसी उपमेय को आपने उपमान बना दिया, यानी हाथ रूपी कमल को, कमल से, तो कर कमल ही, हाथ रूपी कमल से। अब देखिए यहाँ, अब यहाँ पर क्या हुआ कि जब बात आगे बढ़ी तो जिसको उपमेय बनाया था आगे वाले वाक्य में उसी को उपमान बना दिया, और फिर उसके लिए उपमेय दूसरा ले आए कमल, कमल को उपमेय के रूप में ले आ दिए, ठीक है ना। फिर आगे बात बढ़ी तो और आगे बात बढ़ी तो तब क्या किया, तो कह रहे हैं कि आ, आ, ये कमल ही है, फिर नलिनी नाम कमल मुख ही, तो कमल और मुख ले लिया। तो देखिए जो कमल पहले वाले वाक्य में उपमेय था वही कमल इस वाक्य में यानी तीसरे वाक्य में उपमान हो गया, ठीक है ना, कमल मुख ही। अब तो क्या क्या हुआ फिर कि कमल रूपी मुख के द्वारा, तो कमल रूपी मुख का मतलब क्या हुआ, कमल उपमान हो गया और मुख उपमेय हो गया, ठीक है ना। तो मुख ही। और फिर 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 क्या हुआ, तो जब मुख तो उपमेय हो गया ना, अब जो है आगे क्या किया तो कह रहे हैं कि मुखेंदु भी ही है ना, योषिता मुखेंदु भी, यानी फिर जिसको जिस मुख को वहां पर पहले वाले वाक्य में उपमेय बनाया था उसी को मुखेंदु में मुख रूपी चंद्र से, मुखेंदु भी है ना, तो मुख रूपी चंद्र से, यानी मुख यहाँ पर उपमान हो गया और चंद्र उपमेय हो गया। इस तरह से उन्होंने ये जो है मदन जो है जीत लेता है। तो अब आप देखेंगे कि एक से एक लड़ी जुड़ गई है जिसको हम रसना कहते हैं। ठीक है, तो रसना कहते हैं। इत्यादि रसना रूपकम न वैचित्र्यवत न लक्षितम इति न लक्षितम। कह रहे हैं कि भाई ये रसना तो बना लेकिन वैचित्र्य उत्पन्न नहीं कर सका। आप जानते हैं ना कि लक्षणा अलंकार तो वहां बनता है जहां विचित्रता आती हो। ठीक है, वैचित्र्यम अलंकार आ गया है। ठीक है, तो अलंकार वहां होता है जहां थोड़ी विचित्रता दिखाई पड़े, थोड़ा अलग हटके दिखाई पड़े, तब जाके अलंकार बनता है। वह चीज यहाँ पर दिखाई नहीं पड़ी। जो चीज, जो स्थिति रूपक की है वही स्थिति रचना में भी है, सामान्य रूपक में भी। जो स्थिति सामान्य रूपक में है वही स्थिति रचना रूपक में भी है, कोई विचित्रता नहीं है। इसलिए रचना रूपक, रचना रूपक को अलग से भेद मानकर मानकर उसको स्थान देने की आवश्यकता नहीं है, ये कहना है। इत्यादि रचना रूपकम, इस प्रकार की जो रचना रूपक है उसमें वै, न वैचित्र्यवत, वो विचित्रता वत नहीं है, इसलिए इसका लक्षण नहीं बताया गया है। न लक्षितम का मतलब इसका लक्षण बताया नहीं गया है, तो इसलिए जो है आप भी उसी तरह से मान लीजिए, आचार्य नहीं कहते हैं तो आप क्या करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार यहाँ पर आ, पूरा होता है रूपक अलंकार की परंपरा, उसके भेद प्रभेद सब पूरा हो गए। ठीक है, अब हम चलेंगे अपहनुति अलंकार पर। ठीक है, अपहनुति अलंकार, तो ये है सातवें नंबर का अलंकार मम्मटाचार्य के अनुसार अपहनुति अलंकार। क्या कहते हैं कि प्रकृतम यद निषिध्य अन्यत साध्यते सातु अपहनुति। जब जब इन्होंने जहां जहां प्रकृत का प्रयोग किया है वहां आप समझ लीजिए कि वर्ण विषय से वहां मतलब है, यानी उपमेय से मतलब है, जिसको हमने उपमेय समझा है उसी के लिए आचार्य मम्मट ने कहीं प्रकृत कहा है, कहीं और भी बहुत सारे शब्दों का प्रयोग किया है, लेकिन प्रकृत शब्द का प्रयोग ज़्यादा किया है। तो आप समझिए कि जहाँ जहाँ प्रकृत शब्द आया हो वहाँ उपमेय उसका अर्थ लेना है, ये है। तो कह रहे हैं कि जहाँ पर प्रकृत को निषेध करके, अब प्रकृत को निषेध करने का मतलब क्या हुआ, उपमेय को ही निषेध कर दीजिए, यानी जो वर्ण्य विषय है उसका आपने निषेध किया, उसका निषेध कर दीजिए।
प्रकृतम यद निषिध्य अन्यत साध्यते, और दूसरे का साधन दूसरे की साधना की जाए, यानी दूसरे का कथन किया जाए। अन्य का कथन, अन्य का, अन्य कौन सा है? उपमान। उपमान का कथन किया जाए तो उसमें उपमेय छिप गया। ठीक है ना? उपमेय का कथन आपने नहीं किया, यानी उसको छिपा लिया। अपहनुत का मतलब होता है अप है, हुनु धातु है। हुनु धातु में, हुनु धातु का अर्थ होता है छिपाना या छिपना। तो हुनुति का मतलब होता है छिपाने का भाव। तीन प्रत्यय लगा हुआ है जो भाववाचक संज्ञा होती है तीन, जब से गम की गति होती है, उसी तरह से हुनु की हुनुति होती है। और अप उपसर्ग लगा हुआ है तो अपहनुति यानी छिपाना। तो छिपाना का मतलब कथन ही नहीं करना, तो निषेध कर दिया यानी छिपा लिया। कह रहे हैं कि या जहां पर उपमेय का कथन ही न किया जाए, उसको छिपा लिया जाए और उपमान का ही कथन किया जाए, उसी की का विधान किया जाए, उसको अपहनुति अलंकार कहते हैं। जब हम उदाहरण देंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा, ज़्यादा स्पष्ट हो जाएगा। देखिए, उपमेयम असत्यम कृत्वा, कह रहे हैं उपमेय को असत्य करके, यानी झूठा साबित करके, असत्य यानी झूठा, करें कि उपमेय को झूठा साबित करके उपमानम सत्यतया यत स्थापित है, उपमान को ही सत्य के रूप में जहां स्थापित किया जाए वहां पर अपहनुति अलंकार बनता है। ठीक है, तो मुझे लगता है इससे भी स्पष्टता हो गई आपको। अब और इसके बाद उदाहरण देखिए तो ज़्यादा स्पष्ट हो जाएगा। देखिए, अवाप्तः प्रागल्भ्यम परिणत रुचः शैलतनये कलंको नैवायं विलसति शशांकस्य वपुषि अमुष्येयं मन्ये विगलत अमृतस्यन्द शिशिरे रतिश्रांता शेते रजनी रमणी गाढ़म उरसी। कह रहे कि हे पार्वती शैलतनये, हे पार्वती, परिणत रुचः, ठीक है, रुच का मतलब होता है प्रकाश और परिणत का मतलब होता है पका हुआ, यानी पूरा पूरा, यानी पूर्णिमा का चंद्र, यानी चंद्र जब अपने पूर्ण प्रकाश में हो तो उसको हम परिणत रुच कहेंगे। और परिणत रुच कहेंगे तो वह चंद्रमा, और उसमें षष्ठ रुच चकारांत है षष्ठी, यानी उस पंद्रह के परिणत रुच है, यानी पूर्ण चंद्र के, ठीक है ना, यानी परिपूर्ण चंद्र के वपुषी यानी शरीर पर परिणत रुच, रुच चकारांत है तो षष्ठी के वचन में अस प्रत्यय लगेगा तो परिणत रुच बनेगा, बनेगा, यानी पूर्ण प्रकाश वाले चंद्र के, ठीक है, तो पूर्ण प्रकाश वाले चंद्र के शरीर पर प्रागल्भ्यम अवाप्तः, ठीक है ना? प्रगल्भता को यानी प्रौढ़ता को प्राप्त, यानी आप जानते हैं ना, पूर्णिमा के चंद्र पर उसका जो कलंक होता है, पूरे पूरा दिखाई पड़ता है, आधा अधूरा नहीं है। तृतीया, चतुर्थी, पंचमी वाले तिथियों में अगर वो चंद्रमा का आकार ही छोटा है, वक्र है तो उसमें उसका दाग भी कहाँ दिखाई पड़ेगा? नहीं पूरा दिखाई पड़ेगा। पूर्ण चंद्र होगा तो पूरा दाग भी दिखाई पड़ेगा। तो प्रागल्भ्यम अवाप्त, यानी ठीक है, प्रौढ़ता को प्राप्त अयम कलंक, करें कि यह कलंक नहीं है, न एवं न एव अयम कलंक, यह कलंक नहीं है, उपमेय हो गया, उसका निषेध कर दिया, यह कलंक नहीं है। न एवं कलंको विलसति, यह कलंक सुशोभित नहीं हुआ, जो विलसत यानी जो चमक रहा है या दिखाई पड़ रहा है, वो कलंक भी हमें अच्छा लग रहा है। कह रहे हैं कि नहीं, वह कलंक नहीं विलास कर रहा है, वह कलंक दिखाई नहीं दे रहा है। शशांकस्य वसु, ठीक है। तो उस पूर्ण चंद्र के शरीर पर जो प्रौढ़ता को प्राप्त यह कलंक जो दिखाई पड़ रहा है, हे पार्वती, यह यह, यह वह कलंक दिखाई नहीं पड़ रहा है। न एव न एव अयम कलंक विलसति, यह कलंक दिखाई नहीं पड़ रहा है। क्या क्या हो रहा है? तो मनिए, मैं मानता हूं, मुझे लगता है कि अमुष्या, अमुषी, हाँ, अमुष्यम विगलत अमृत स्यंद शिशिरे, यानी टपकते हुए अमृत की धारा से शीतल बने हुए, शिशिरे शीतल बने हुए, गाढ़म उरसी, हाँ तो उरसी शिशिर बने हुए, ठंडा हुए उसकी छाती पर रति श्रांता रजनी रमणी, रति क्रीड़ा से थकी हुई रात्रि रूपी रमणी यानी युवती गाढ़म चिर निद्रा में, गाढ़ निद्रा में शेते सो रही है। ठीक है, ठीक है ना। तो चिर निद्रा में ये सो रही है। अब आप देखिए, है तो वो कलंक ना, चंद्रमा पर जो दिखाई पड़ता है वो तो कलंक है। यहाँ वो कह दिया कि नहीं, वो कलंक नहीं है, वो तो जो रजनी रमणी है, रात्रि रूपी, तो रात तो काली होती है, तो रात्रि रूपी जो युवती है वह उसके जो धारा बह रही है अमृत की, जो कि शीतल धारा है अमृत की, उस धारा पर वो उसी में वो सो रही है, क्योंकि थक गई है रति क्रीड़ा से। तो रति क्रीड़ा से थकी हुई रजनी रूपी, हाँ रजनी रूपी रमणी युवती जो है सो रही है। अब देखिए, ये है तो उपमान, लेकिन उपमान को का ही कथन किया और जो उपमेय है उसका निषेध कर दिया। ठीक है, उसको बताया ही नहीं, कहा ही नहीं, यानी झूठ है। यानी वो कह रहे हैं कि भाई ये कलंक नहीं है, तो वो तो झूठा हो गया। और सत्य क्या है, तो वो रजनी रमणी सो रही है, उसको सत्य स्थापित कर दिया। इसको कहते हैं अपह्नुति अलंकार। ठीक है, तो ये है, मुझे लगता है ये भी स्पष्ट हो गया होगा आपको। आप इतना ही जान लीजिए कि जो उपमेय होता है उसका निषेध, यानी उसको असत्य साबित साबित करना, और जो उपमान है उसको सत्य साबित करना। ये जहाँ पर होता हो वहाँ पर अपह्नुति अलंकार है। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए कि शब्द से निषेध किया गया है। न एवं अयम, न एव अयम कलंकः विलसति, निषेध किया ना, यानी शब्दों से जहाँ पर निषेध किया गया हो वहाँ पर शाब्दी अपह्नुति अलंकार बनता है। यह एक भेद हुआ। और दूसरा भेद बनेगा आर्थी, तो उस आर्थी का आगे उदाहरण देंगे तो आपको पता चलेगा। ठीक है, तो अभी तक तो आपने देखा कि वह शाब्दी यानी शब्द से निषेध किया गया है। न एव अयम कलंकः विकसति शशांकस्य वपुषि, यानी चंद्रमा के शरीर पर यह जो कलंक विलसित दिखाई पड़ रहा है वह कलंक नहीं है, वह तो वो अमृत की धारा में जो बह रही है उसमें सोई हुई रजनी रमणी है। ठीक है, रजनी रमणी है, वह कलंक नहीं है। तो इस तरह से उन्होंने शब्दशः निषेध किया, इसलिए शाब्दी अपह्नुति। अब अर्थतः निषेध करेंगे तो आर्थी अपह्नुति हो जाएगा। देख लीजिए, बत सखी कियदेतत् पश्य वरम स्मरस्य प्रिय विरह कृशेस्मिन् रागिलोके यथा हि उपवन सहकारोद्भासि भृंगच्छलेन प्रतिविशिखम अनेन उट्टंकितम कालकूटम। बत यानी कष्ट की बात है हे सखी कि प्रिय विरह कृशे अस्मिन रागिलोके, अपने प्रिय के विरह के कारण दुबले बने हुए इस रागी लोक में, प्रेमी लोक में <clears throat> Kamadeva का यह कैसा, कामदेव का यह कितना वैरम है, कैसा वैर भाव है। ठीक है, स्मरस्य कियद वैरम, ठीक है, यानी कैसा यह वैर भाव है। यहाँ मिसप्रिंट हुआ है, वरम लिखा है, वैरम है। कैसा यह वैर भाव है कामदेव का। प्रिय के विरह के कारण दुबला बने हुए प्रेमी लोगों, प्रेमी लोक में लोगों, प्रेमी लोक के प्रति कामदेव का यह वैर भाव कैसा है कि उपवन सहकारोद्भासी भृंगच्छलेन, उपवन में जो आम के पेड़ हैं उन आम के पेड़ों पर दिखाई पड़ने वाले, चमकने वाले या दिखाई पड़ने वाले भंवरों के बहाने, भृंगत छलेन यानी भंवरों के बहाने उस कामदेव ने प्रतिविशिखम हरेक शाखा पर, प्रत्येक शाखा पर अनेन उस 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 कामदेव ने कालकूटम उट्टंकितम। का, काल काल का मतलब विष और कूट यानी ढेर, यानी विष का ढेर जो है चिपका दिया है। उट्टंकितम का मतलब होता है उसे फिक्स कर दिया है, जड़ित कर दिया है। ठीक है, अब देखिए फिर से देख लीजिए अर्थ। अरे हे सखी, कितने दुख की बात है कि देखो, तुम भी देखो कि कितना बड़ा वैर इस कामदेव का है उन लोगों के प्रति जो अपने प्रिय के विरह में दुखी हो गए हैं। ऐसे जो प्रेमी लोग हैं उनके प्रति किस कितना बड़ा वैर भाव है इस कामदेव का कि इसने <clears throat> इसने आम के पेड़ों पर, उपवन में आम के पेड़ों पर जो भंवरे दिखाई पड़ रहे हैं, उन भंवरों के बहाने हर एक प्रत्येक शाखा पर कालकूट चिपका दिया है, जड़ दिया है। ठीक है, अब यहाँ एक चीज़ देखिए आप कि यहाँ पर निषेध कहीं पर नहीं आता है, कहीं निषेध नहीं किया ना, ऐसा तो नहीं कहा कि यह जो है भंवरे नहीं है, ऐसा तो नहीं बोला। तो शब्द से, शब्द का कथन, शब्द से उसका निषेध नहीं किया है। तो वही आगे कह रहे हैं कि अत्र ही न स भृंगाणी सहकाराणी, कह रहे हैं कि यहाँ पर कह ये रहे हैं कि ये जो सहकार हैं, आम के पेड़ हैं, ये भंवरों वाले नहीं हैं, अपितु सकालकूटाः शराह, बल्कि ये कालकूट वाले बाण हैं कामदेव के। ठीक है ना, तो ये अर्थ से पता चलता है, उसमें निषेध कहीं पर भी नहीं आता है। जैसे न एव अयम कलंकः ऐसा करके शब्द से निषेध किया, उस तरह से यहाँ पर निषेध नहीं किया है। वहां तो भृंग छले न कह के उन्होंने जो है निषेध किया ही नहीं, तो अर्थ से आप समझ लीजिए, इसलिए आर्थी अपहनुति बनाया इसको। तो शब्द शाब्दी अपहनुति और आर्थी अपहनुति, इस तरह से अर्थ से पता चलता है कि वहां पर भंवरों का निषेध किया गया है आम के मंजरियों पर, और कालकूट को वहां फिक्स कर दिया गया है, तो ये अर्थ से पता चलता है, इसलिए आर्थी अपहनुति है। ठीक है, एवं वा, हाँ, वहां पर निषेध के लिए छल का प्रयोग किया ना, भृंग छलेन आता है ना, उद्भास भृंग छलेन, छल का मतलब निषेध नहीं किया ना, वो तो बहाना, छल का मतलब होता है बहाना, तो उस छल के द्वारा उसका प्रयोग कर दिया, निषेध नहीं किया लेकिन। ठीक है, अब परिणामार्थक शब्द के प्रयोग के द्वारा, अर्थ जो है यह निषेध का आर्थी अपहनुति, जिसमें निषेध का ज्ञान अर्थ से होता है, ठीक है, उसका ये उदाहरण दे रहे हैं। देखिए, अमुष्मिन लावण्य अमृत सरसी नूनम मृगदृशः। समय हो गया, ठीक है ठीक है, कल करेंगे, ठीक है, नमस्कार, कल करेंगे क्योंकि समय का अतिक्रमण नहीं करना चाहिए, समय हो गया। धन्यवाद बहुत बहुत, कल कल फिर मिलेंगे।